गोगा कपूर बॉलीवूड के मशहूर अभिनेता उनका असली नाम रविंदर कपूर था उनका जन्म 15 दिसंबर को पंजाब के गुज्रावाला में हुआ था जो अब पाकिस्तान में है वे एक अमीर परिवार से थे लेकिन विभाजन के बाद वे भारत चले आए 1947 में विभाजन के दोरान वह अपने पिता से अलग हो गए थे लेकिन उनकी मा को पक्का भरोसा था कि एक दिन उन्हें उनके पती मिल जाएंगे और ऐसा हुआ भी कुछ वर्षों के बाद वहे एक कॉफी शॉप में उनसे मिली उनके पिता ने एक कपडो के इंजिनियर के रूप में काम करना शुरू किया शुरू में अपने पिता की तरह गोगा का पूर भी टेक्स्टाइल इंजिनियर बनना चाहते थे लेकिन उनकी किसमत में कुछ और ही लिखा था जल्द ही अभिने में उनकी रुची पैदा होना शुरू हुई अंग्रे जी में नाटक से शुरुआत की और जल्द ही उनके अभिने कोशल को पहचान मिली और उन्हें 1971 में आई ज्वाला में एक छोटी भूमिका मिली इसी दोरान एक कुवारी एक कुवारा नाम की फिल्म मिली जो 1973 में रिलीज हुई थी इसमें उन्होंने एक खलनायक का रूल किया था और बस यही से फिल्मों में उनके नकारात्मक पात्रों की शुरुआत हुई इसके बाद उन्हें विलेन की भूमिका के लिए कई रोल मिले और जल्दी गोन कपूर बॉलीवुड में प्रसित खलनायकों में से एक बन गए अमिताब बच्चन के साथ तूफान और अगनिपत शाहरुक खान के साथ कभी हां कभी नामे निभाए गए उनके रोल जैसे हमेशा के लिए अमर हो गए बात करें टीवी की तो महाभारत 1988 में कंस्प की भूमिका उन्होंने जिस तरह निभाए सिनेमा पंडित कहते हैं कि कोई और उस भूमिका को इतने बहतर धंग से नहीं कर सकता था अपने स्ट्रगल के दिन उन्हें हमेशा याद रहे और वह सिने आर्टिस्ट्स असोसेशन के सबसे सक्रियर सदस्यों में से एक थे लंबी बीमारी के चलते 3 मार्च 2011 को मुंबई में उन्होंने अंतिम सास ली उमीद है वीडियो आपको पसंद आएगा देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया